या स्टूडेंट्स, ये एक्सरसाइज 3.2 का क्वेश्चन 18 है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ओके, इसमें आपको सेट ए दिया हुआ है। ओके, और आई जो है आइडेंटिटी मैट्रिक्स को डिनोट कर रहा है, तो आई के लिए जो हम यहाँ लेंगे टू बाई टू ऑर्डर का, चूँकि ए का जो ए का ऑर्डर है टू बाई टू है, तो I two by two order का आ जाएगा वन ज़ीरो ज़ीरो वन आ जाएगा। डायगोनल एलिमेंट वन होंगे और नॉन डायगोनल एलिमेंट ज़ीरो होंगे। तो हमें प्रूव करना I plus A is equal to I minus A और इनटू दिस मैट्रिक्स। तो इसके लिए अब सॉल्यूशन, ओके, ये आ जाएगा solution, that is L H S लेंगे सबसे पहले, सॉल्यूशन that is eighteenth का एल एच एस ले लेंगे। L H S is equal to हम लिखेंगे I plus A which is equal to I के लिए हमने ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स लिख लिया of order two by two और प्लस ये जो हमारा दिया हुआ matrix that is zero minus tan alpha by two, tan alpha by two और ज़ीरो ये दिया हुआ। अब इस दोनों को जब हम ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा वन, करस्पॉन्डिंग एलिमेंट को ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा माइनस ज़ीरो और minus tan alpha by two minus tan alpha by two आ जाएगा, zero plus tan alpha by two तो ये आ जाएगा टेन अल्फ़ा बाई टू आ गया, और वन को जब ज़ीरो से ऐड करेंगे तो ये वन आ जाएगा। ओके, ये हमारा एल एच एस आ गया। अब हम लिखेंगे यहाँ से R H S, R H S is equal to I minus A और into that is cos alpha minus sine alpha sine alpha और ये आ गया कॉस अल्फ़ा, ये आ जाएगा। इसे हमने क्या दिया फिलहाल इक्वेशन वन। अब इसको हम फाइंड करने से पहले हम आई माइनस ए फाइंड करेंगे, I minus A, okay, that is I minus A find कर लेंगे। Okay, I minus A which is equal to आ जाएगा, आई के लिए हमने लिख लिया ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स लिख लिया और माइनस, अब ए मैट्रिक्स के लिए हमने लिख लिया ये that is zero minus tan alpha by two, tan alpha by two minus zero. अब इसको आ जाएगा करस्पॉन्डिंग, ये आ जाएगा वन और माइनस ज़ीरो, तो ये आ गया आपका वन आ गया, और ये ज़ीरो और minus of minus tan alpha by two plus tan alpha by two आ जाएगा ये। ओके, और फिर ये नेक्स्ट आ जाएगा आपका, ओके, नेक्स्ट आ जाएगा that is okay zero को टेन अल्फ़ा बाई टू में ओके ज़ीरो और ये आ जाएगा माइनस, इस माइनस साइन की वजह से, इस माइनस साइन की वजह से ये minus tan alpha by two आ जाएगा, और इसको ज़ीरो जब ऐड करेंगे ज़ीरो में तो ये आ जाएगा minus tan alpha by two आ गया। इसी ढंग से हम ज़ीरो को जब यहाँ ये तो माइनस ज़ीरो आ जाएगा और वन ऐड करेंगे तो ये वन ही आ जाएगा, सिंपली करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को ऐड करके ये आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट आ जाएगा आपका नौ। अब हम कंसिडर करेंगे that is I minus A और into that is cos alpha minus sine alpha और sine alpha into cos alpha, ये आ जाएगा। आई माइनस ए हमने फाइंड किया है that is one tan alpha by two minus tan alpha by two one, और यहाँ जो मैट्रिक्स है that is cos alpha minus sine alpha sine alpha cos alpha, ये आ गया। अब इस दोनों मैट्रिक्स को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम, फर्स्ट रो को सेकेंड कॉलम, यानी रो बाय कॉलम मेथड से हम इसे मल्टीप्लाई करेंगे। तो फर्स्ट रो को जब फर्स्ट कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे वन इंटू कॉस अल्फ़ा, ये आ जाएगा आपका कॉस अल्फ़ा आ जाएगा, ओके। और फिर टेन अल्फ़ा बाई टू और इंटू साइन अल्फ़ा, तो ये आ जाएगा plus tan alpha by two into sine alpha, ये आ गया। फिर उसी फर्स्ट रो को हम सेकेंड कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे, वन को माइनस साइन अल्फ़ा से मल्टीप्लाई किया तो माइनस साइन अल्फ़ा आ गया। फिर टेन अल्फ़ा बाई टू को कॉस अल्फ़ा से मल्टीप्लाई किया तो plus tan alpha by two into cos alpha, ये आ जाएगा, ओके। फिर आप सेकेंड रो को फर्स्ट कॉलम से जब मल्टीप्लाई करेंगे minus tan alpha by two और कॉस अल्फ़ा, तो ये आ जाएगा minus tan alpha by two cos alpha आ गया। फिर वन को साइन अल्फ़ा से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये साइन अल्फ़ा आ गया, ओके, ये आ जाएगा। फिर आप सेकेंड रो को हम फर्स्ट सेकेंड कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे सेकेंड, तो minus tan alpha by two into minus sine alpha, तो माइनस माइनस प्लस आ जाएगा और ये आ जाएगा आपका tan alpha by two into sine alpha आ जाएगा, ओके। फिर वन को कॉस अल्फ़ा से मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस कॉस अल्फ़ा आ गया, प्लस कॉस अल्फ़ा आ गया। अब इसके बाद हम इक्वल टू ये आ जाएगा कॉस अल्फ़ा को हमने एज it is रखा, प्लस टेन अल्फ़ा को sine alpha by two upon cos alpha by two लिख लिया और इंटू साइन अल्फ़ा आ जाएगा। और फिर ये आ गया आपका माइनस साइन अल्फ़ा और ये आ गया plus tan alpha by two को साइन अल्फ़ा बाई टू और upon cos alpha by two और इंटू में आ गया कॉस अल्फ़ा, ये आ गया, ओके। यहाँ भी अब हम minus tan alpha by two को चेंज कर लेंगे, that is minus sine alpha by two upon cos alpha by two into cos alpha plus sine alpha आ जाएगा, ओके। और फिर टेन अल्फ़ा को हम लिख लेंगे that is sine alpha by two upon cos alpha by two और इंटू साइन अल्फ़ा आ जाएगा प्लस कॉस अल्फ़ा, ये आ गया, ओके। अब नेक्स्ट जो है हम इसमें एलसीएम लेंगे, इस दोनों में एलसीएम, एलसीएम जो आ जाएगा ये कॉस अल्फ़ा अपॉन वन है, ओके। यहाँ भी minus sine alpha upon one, sine alpha upon one, cos alpha upon one. जब हम एलसीएम लेंगे, ओके, तो जब हम वन और कॉस अल्फ़ा का एलसीएम आ जाएगा कॉस अल्फ़ा आ जाएगा, ओके, that is LCM ये आ गया। अब ये कॉस अल्फ़ा बाई टू को कॉस अल्फ़ा से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो cos alpha into cos alpha by two आ जाएगा, फिर प्लस का प्लस आ जाएगा ये, और sine alpha by two into sine alpha आ जाएगा, that is sine alpha by two into sine alpha ये आ गया।
फिर नेक्स्ट इसी तरह से हम इस दोनों में अब एलसीएम लेंगे, that is आ जाएगा कॉस अल्फ़ा बाई टू आ जाएगा। एलसीएम आ गया कॉस अल्फ़ा बाई टू। अब कॉस अल्फ़ा बाई टू को हम मल्टीप्लाई करेंगे माइनस साइन अल्फ़ा से, तो ये आ जाएगा आपका माइनस साइन अल्फ़ा और into cos alpha by two, और फिर ये आ जाएगा plus that is sine alpha by two और इंटू कॉस अल्फ़ा आ जाएगा। ओके, ये आ गया। फिर अब इसी ढंग से हम इस दोनों में जब हम एलसीएम लेंगे तो कॉस अल्फ़ा बाई टू आ जाएगा, तो यहाँ भी एलसीएम आ गया कॉस अल्फ़ा बाई टू, और फिर यहाँ हम देखेंगे तो ये आ जाएगा कॉस अल्फ़ा बाई टू, तो minus sine alpha by two और कॉस अल्फ़ा आ जाएगा। ये आ गया minus sine alpha by two into cos alpha, फिर आ जाएगा प्लस में ये कॉस अल्फ़ा बाई टू इस साइन अल्फ़ा से मल्टीप्लाई होगा तो प्लस साइन अल्फ़ा और इंटू कॉस अल्फ़ा आएगा। सिंपल सा हमने यहाँ एलसीएम लेकर के ये चीज़ फाइंड किया। उसी ढंग से अब यहाँ जब हम एलसीएम लेंगे तो यहाँ भी एलसीएम आ जाएगा आपका that is cos alpha by two आ गया एलसीएम, तो यहाँ से आ जाएगा sine alpha by two into sine alpha, sine alpha by two into sine alpha आ जाएगा और प्लस आ गया कॉस अल्फ़ा को फिर कॉस अल्फ़ा बाई टू से मल्टीप्लाई करना होगा यहाँ, तो cos alpha into cos alpha by two आ गया। ओके, ये आ जाएगा। अब नेक्स्ट देखेंगे which is equal to, यहाँ पर देखिए कॉस अल्फ़ा इंटू कॉस, ये जो है आपका ये फॉर्म बन जाएगा that is cos x cos y plus sine x sine y, तो कॉस एक्स माइनस वाई का फार्मूला आ जाएगा। तो इसके लिए हम लिखेंगे that is cos of x के लिए अल्फ़ा ले लेंगे माइनस अल्फ़ा बाई टू आ जाएगा। ओके, फिर अपॉन में आ गया आपका कॉस अल्फ़ा आ गया। फिर यहाँ आप देखेंगे ये जो फॉर्म है वो है साइन एक्स माइनस वाई का फार्मूला आ जाएगा। तो साइन का जो एक्स लेंगे वो आ जाएगा that is यहाँ से अल्फ़ा बाई टू आ जाएगा और वाई आ जाएगा यहाँ अल्फ़ा आ जाएगा, इस टर्म से आ जाएगा साइन एक्स माइनस वाई के लिए। तो यहाँ हमने लिख लिया that is sine लिख लेंगे और फिर एक्स के लिए लिखेंगे अल्फ़ा बाई टू और माइनस अल्फ़ा आ जाएगा। ओके, फिर अपॉन में आ गया कॉस अल्फ़ा बाई टू। यही दो चीज़ इंपॉर्टेंट है। फिर आप इसी ढंग से ये जो फॉर्म बनेगा आपका वो आ जाएगा साइन एक्स माइनस वाई का ही फार्मूला लगेगा। तो साइन एक्स माइनस वाई का हमें लिखने के लिए ये आ जाएगा, यहाँ इस टर्म से लेंगे तो साइन के लिए जो एक्स आएगा अल्फ़ा आ जाएगा और वाई आ जाएगा आपका अल्फ़ा बाई टू आ जाएगा। तो यहाँ जो हम लिखेंगे that is sine और alpha minus alpha by two upon में आ जाएगा कॉस अल्फ़ा बाई टू, और इस केस में लिख लेंगे sine alpha sine sine alpha by two plus cos alpha cos x alpha by two, ये कॉस एक्स माइनस वाई का फॉर्म में है। तो कॉस एक्स के लिए अल्फ़ा ले लेंगे, वाई के लिए अल्फ़ा बाई टू ले लेंगे, फिर अपॉन में कॉस अल्फ़ा बाई टू आ गया। ओके, अब alpha minus alpha by two alpha by two आता है तो ये कॉस अल्फ़ा बाई टू आ गया और अपॉन में कॉस अल्फ़ा बाई टू आ जाएगा। ओके, और sine alpha by two minus sine alpha minus sine alpha by two होता है तो sine of minus alpha by two आ गया, फिर अपॉन में कॉस अल्फ़ा बाई टू आ जाएगा।
Sine alpha minus alpha by two तो साइन अल्फ़ा बाई टू आ जाएगा, ये साइन अल्फ़ा बाई टू आ गया, फिर अपॉन में आ जाएगा cos alpha by two, cos alpha minus alpha by two आ जाएगा, ये आ जाएगा कॉस अल्फ़ा बाई टू आ गया, फिर अपॉन में कॉस अल्फ़ा बाई टू आ गया, which is equal to cos alpha by two upon cos alpha, ये वन आ जाएगा। साइन माइनस थीटा होता है माइनस साइन थीटा, तो ये आ जाएगा minus sine alpha by two upon cos alpha by two आ गया। Sine alpha by two upon cos alpha by two, ये आ जाएगा tan alpha by two, cos alpha by two upon cos alpha by two, ये वन आ जाएगा, विच इज़ इक्वल टू यहाँ से आ जाएगा ये one minus sine alpha by two upon cos alpha by two minus tan alpha by two आ जाएगा, और फिर ये टेन अल्फ़ा बाई टू आ जाएगा, ये वन आ गया, ओके, यही आ गया। अब यहाँ से ये देखेंगे ये आर एच एस आ गया, आर एच एस जो है ना वो एल एच एस के इक्वल आ गया, एल एच एस के इक्वल आ गया। सो हम कह सकते हैं देयरफॉर, देयरफॉर अब लिखेंगे that is L H S is equal to R H S, hence proved. Okay.